नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का मेरे चैनल Enaya goat farm पे बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं अपने बकरियों को लेकर आया हूँ बाहर चराने के लिए। मौसम अच्छा है और इस टाइम बारिश नहीं हुई है आठ दस दिन से, तो कोई दिक्कत नहीं है कि बाहर चराने से कोई दिक्कत होगा। अभी देखिए हमारी सारी बकरियां चल रही हैं, हम लेके आए हैं चराने के लिए, तो <clears throat> हम लेके जा रहे हैं इनको। अभी देखिए आप लोग चराई पे, और आज का हमारा जो फीडिंग खर्चा था वो बच जाएगा, जैसे कि भूसा, ब्रांड यही सब खाती थी, हरा चारा भी समझिए बच जाएगा, क्योंकि आज हमें थोड़ा खेत में भी काम था तो सोचे लाइए चलिए वहीं पे बकरियां भी छोड़ देते हैं और चरेंगी, क्योंकि हम वहाँ पे पानी लगा रखे हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि सारी बकरियां हमारे साथ साथ चल रही हैं, हम लेके जा रहे हैं, अभी वहीं खेत में सब चरेंगी। और जब थोड़ा चल फिर लेती हैं और चराई करती हैं तो बहुत अच्छे से ये लोग पेट भर के चराई भी इनका हो जाता है, थोड़ा टहल लेंगी। तो जो भी किसान भाई काम बकरी का शुरू करना चाहते हैं वो देखिए कि भाई मेहनत तो पड़ेगा, ये नहीं है कि एसी में आप बैठे रहेंगे आराम से, काम करना पड़ेगा, लेकिन अपना काम है, कोई ऐसी बात नहीं है, बहुत अच्छे से इसको करना पड़ेगा। तो आप लोग देखिए कि हाँ अगर बकरी पालन करना है तो आप लोग भी लेकर निकल जाइए। अगर ज़्यादा बकरियां हो जाएं तो आप देखिए लेकर आएंगे चराने के लिए, तो जीरो खर्चे पे आपकी बकरियां टहलेंगी, अच्छे से चरेंगी। आप लोग देख रहे हैं ना कि ये सब चल रही हैं बकरियां, देखिए आप लोग। इस टाइम हमारे पिताजी हमारे काम में सहयोग देते हैं, मान लीजिए नब्बे परसेंट उनका सहयोग है, कहीं दस परसेंट हमारा सहयोग है। तो वो चले गए हैं कहीं बाहर घूमने के लिए, मतलब अभी चार पाँच दिन के लिए बाहर गए थे, तो अभी नहीं आए हैं। ग्यारह बारह तारीख तक बकरी हम ही को देखना है पाँच तारीख से, तो थोड़ा टाइमली हम भोजन नहीं दे पाते हैं इनको, कुछ दिक्कतें हैं क्योंकि हम दुकान भी करते हैं। तो आप लोग देख लीजिए आज इनको हम खेत में पानी यहाँ चल रहा था, हमारे धान भी बगल में हमारा लगा हुआ है, पीछे देख रहे हैं तो धान में पानी चल रहा था। हमने कहा लाओ बकरी को वहाँ पहुँचा दे, कुछ छोटे बच्चों की मदद लिया हमने और बकरियाँ ला के देखिए यहाँ पे छोड़ा है। तो आप लोग भाई देखिए कितने अच्छे से चराई कर रही हैं, बहुत दिन बाद हमारी बकरियाँ बाहर निकली हैं। मौसम अच्छा था, सूखा है, आज आठ दस दिन से बारिश नहीं हुई है, सूखा पड़ा हुआ है, तो घास भी बहुत अच्छी है, कोई बीमारी का टेंशन नहीं है, बकरियाँ सब चर रही हैं हमारी। तो ये देखा हूँ कि यहाँ पे बहुत अच्छे से चराई करती हैं। अगर हम सौ बकरी लेके आएँ तो भी बकरियाँ बहुत अच्छे से चराई करेंगी, कोई दिक्कत नहीं होगा, लोग अकेले देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोग काम कर रहे हैं या करना चाहते हैं, पूरा फार्म पे ही जोर ना दे करके मतलब फार्म पे ही उन्हें खिलाया पिलाया जाए, आप बाहर भी ला सकते हैं चराई के लिए, बहुत अच्छे से चराई करती हैं। सिर्फ बारिश के मौसम में दिक्कत रहता है, उसके बाद कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो आप लोग देख ही रहे हैं भाई, जो हमारे भाई बाहर हैं वो भी आनंद ले, सऊदी के अंदर वाले भाई लोग तो हमारी बहुत हेल्प कर रहे हैं और वो काम करना भी चाह रहे हैं। तो देखिए जो हमारे किसान भाई शहर में रहते हैं या बकरी पालन से दूर हैं, वो लोग ये जाने कि बकरियां फ्री कास्ट पे भी रखी जा सकती हैं, इनको ऐसे चराई करा के रखा जा सकता है, कोई ऐसी बात नहीं है।
क्योंकि ये जब चरने आती हैं तो ओवर चराई कर लेती हैं, हरा चारा रहता है तो कभी-कभी दिक्कत हो जाता है, लेकिन वैक्सीन वगैरह लगा रहेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। एक ही वैक्सीन हम अभी लगवा पाए हैं, दूसरी वैक्सीन लगवाएंगे, डॉक्टर साहब बहुत करीबी हैं, लगवाएंगे। और हम बहुत जल्द से जल्द बस पैसे के ही जुगाड़ में हैं, क्योंकि जो चीज़ सोच लो उसमें <clears throat> वो पूरा होता है। बस आप थोड़ा मेहनत करिए, ये नहीं कहना कि नहीं भाई पैसे नहीं थे आप था वो था, क्योंकि हमारी इसमें 8 बकरियां प्रेग्नेंट हो गई हैं, मतलब गाभिन हो गई हैं, और एक बच्चा देने वाली है, ब्लैक वहाँ पे है जो बच्चा देगी, कम से कम 1 महीना भी समय लगेगा। हमसे गलती ये चीज़ हुआ इसमें कि हमने खाली बकरियां ले लिया था, 3 महीने से हम इनको खिलाई कर रहे हैं, तो 3 महीने जब हो गया इन्हें खिलाई कराते हुए तो पैसा हमारा लग गया। जो आप किसान भाई को जो काम शुरू करना है आप लोगों को, तो आप बिल्कुल प्रेग्नेंट बकरियाँ लीजिएगा, जो कि पंद्रह मतलब प्रेग्नेंट हो 15 दिन के अंदर बच्चा दे दे। पाँच छः हज़ार सात हज़ार, क्योंकि कई मंडी हम आप लोगों को दिखा चुके हैं, हर मंडी में अलग अलग बकरी अलग अलग रेट पे मिलती हैं। तो आप लोग ये जानिए कि छः सात हज़ार में बढ़िया बकरियां आप लोगों को मिल जाएंगी, जो दो दो बच्चे तीन बच्चे देने वाली बकरी मिल जाएगी। बड़ा पेड़ देख के तब बकरी लीजिए कि हाँ ये बड़ी बकरी है, तो ज़ाहिर सी बात है बड़ी बकरी होगी तो 2 से 3 बच्चे देगी, आप लोग जानते हैं। तो आप लोग ये करिए कि जब भी आप लोगों को काम शुरू करना है तो प्रेग्नेंट बकरियाँ लीजिए, ज़्यादा उसमें समय बर्बाद नहीं होगा और हमारा खर्चा भी मतलब मिनिमम खर्चा कर रहे हैं तो भी मान के चलिए कि 3000 रुपये महीने 20 बकरी के पीछे हमारा लग रहा है, 18 बकरियां हैं, 18 के पीछे लग रहा है 3000 रुपये महीने। और हमारे पिताजी देखते थे, इस टाइम है नहीं, कहीं बाहर चले गए हैं, तो अभी हमें थोड़ा दिक्कत हो रहा है क्योंकि मैं एक दुकान भी कर रखा हूँ प्रिंटिंग प्रेस का, तो वहाँ भी समय देना रहता है। लेकिन यही एक काम है दोस्तों जो कि आप माल तैयार करिए, कस्टमर का इंतज़ार नहीं करना है। लोग रोज़ पूछने आते हैं कि कोई माल है कि नहीं है। आपका जब दिल चाहे रात 12 बजे 1 बजे जब इच्छा कहे पैसा पहले देते हैं, माल बाद में ले जाते हैं, तो आप लोग जानते ही हैं। तो यही एक काम है, और कोई भी काम में आप 8-10 लाख रुपया लगा के बैठेंगे तो उसमें आप कस्टमर का फिर इंतज़ार करेंगे, कस्टमर आएगा तो वो बताएगा कि भैया कल आके पैसे देते हैं, परसों आके देते हैं। बाद में फ़ोन करोगे तो बोलेगा भैया अरे हम कहीं भागे थोड़ी जा रहे हैं, आ रहे हैं। तो ये आप लोग सोचिए कि यही एक काम है जो सेफ्टी है। आप माल तैयार करिए, नगद वो पेमेंट पहले दे जाएंगे, माल बाद में ले जाएंगे। यही एक ऐसा काम है जिसमें खपत इतना है कि कुछ कहना नहीं, सिर्फ आप माल तैयार करिए। जब आपके फार्म पे जिस दिन 100 बकरियां हो गई उस दिन सोचिए कि हर मतलब 6-7 महीने पर आपके पास डेढ़ सौ दो सौ बच्चे वो हो जाएंगे, जिस दिन आपके पास 100 बकरी पूरी हो गई। तो कोई भी काम है, 100 बकरी कहीं बड़ी बात नहीं है, धीरे धीरे सब लोग कर सकते हैं अगर दिल से करें। बस यही है कि देर में पैसा आएगा, कम से कम 1.5 साल 2 साल बाद अच्छे से आपको पैसा दिखेगा, लेकिन दिखेगा 100%, इसमें घाटा नहीं है। सफल वो किसान भाई नहीं होंगे जो जल्दबाजी करेंगे, बोलेंगे भाई बकरियां हमारी, मतलब जल्दबाजी का मतलब ये हुआ कि उन्हें तुरंत पैसा चाहिए। और देखो तुरंत पैसा जिसे मिलता है वो उतना ही गरीब रहता है, जिसको जितना पैसा लेट में मिलता है उतना ही अमीर रहता है। व्यापारी हमेशा पैसा देर में ही पाएंगे, चाहे जो काम हो, दुकान है या कुछ भी है, तो इसमें लेट में पैसा आएगा, लेकिन अच्छा पैसा आएगा, उससे लगेगा कि कुछ आप ज़िंदगी में किए हैं। आप एक घर बनवा सकते हैं, शादी कर सकते हैं, कई सारी जिम्मेदारियां हैं, पढ़ाई अच्छा पढ़ाई बच्चे को करवा सकते हैं, बहुत सारे मतलब काम रहते हैं। तो बहुत लोग फ्लाप होने की तो कोई बात नहीं है, क्योंकि बहुत लोग बकरियां पालते हैं गांव में, तो अधिकतर लोग बकरियां पालते हैं, बस उस पर ध्यान नहीं देते हैं, तो फ्लाप होने वाली तो चांस कोई है नहीं। चांस जब ये कि कोई बीमारी आई तो टीका नहीं लगा रहता है, तभी उस बीमारी में बकरियां ज़्यादातर मरने लगती हैं, तो लोगों को दवाई कराना पड़ता है। मान लीजिए 20 बकरियां हैं तो उसमें कुछ मरी अगर वो नहीं लगा रहता है वैक्सीन वगैरह, लेकिन अब तो वैक्सीन आम बात है कि भाई जानकारी होने लगा है, यूट्यूब पे इतनी वीडियो रहती है वैक्सीन के बारे में, तो आप जाहिर सी बात है कोई नज़दीकी चिकित्सालय हो जहाँ पे कोई नज़दीकी डॉक्टर हो, वहाँ पे जाइए, आप पशु का अस्पताल है वहाँ पे जाइएगा, आपको जानकारी देंगे। बस यही है कि टीका बताएंगे नहीं है तो आप बताएं, मतलब एक जो टीके वाली वैक्सीन का वो आता है 100 लगता है पीपीआर में 100। अब वो नहीं व्यवस्था है तो व्यवस्था कराएंगे, थोड़ा महंगा पड़ेगा। जब आप उस लाइन में आ जाएंगे धीरे धीरे समझ जाएंगे कि कैसे क्या है। तो बहुत से मेरे भाई जो सऊदी में हैं और संपर्क में रहते हैं, बातचीत भी होती रहती है कि भाई काम करना है। तो भाई देखिए सऊदी का मसला यह है कि सऊदी में आपको हर महीना पूरा होता है, पेमेंट मिल जाता है, पैसा मिल जाता है। और वहाँ जितने भी लोग काम कर रहे हैं, 1000 में एक ही लोग ऐसे होते हैं जो काम छोड़ पाते हैं, 999 लोगों को फिर रिटर्न सऊदीया जाना पड़ता है। उसका एक कारण यह है कि वहाँ वो मेहनत कर लेते हैं, लेकिन अपने यहाँ मेहनत नहीं कर पाते हैं। तो मेहनत इसलिए नहीं कर पाते हैं कि जो काम शुरू करते हैं तो तुरंत तो किसी काम में पैसा आता नहीं है। तो बहुत सबकी इच्छाएं हैं कि हम भी अपने परिवार के साथ घर पे रहें, लेकिन इच्छाएं इतना जल्दी पूरा करने के लिए भाई बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। तो हमारा वो सऊदी वाले भाई से जितने लोग भी हैं, हमारे एक बहुत मित्र हैं, बहुत करीबी हैं, उनका फार्म बहुत जल्द ही शुरू होगा बनने के लिए, वो सऊदी में ही है, लेकिन फार्म हम ही बनवाएंगे उनका। और उनसे बोले हैं कि आते आते आपके फार्म पे हम 100 बकरियां कर दें, इसके बाद में आप आइए, उसको चलाइए, पूरे सिस्टम बता देंगे। हम हमारे यहाँ ही नज़दीक हैं, 6 किलोमीटर दूरी पे हैं। तो देखिए पैसा है, आप वहाँ पे हैं तो पैसा है तो किसी से संपर्क साध के आप घर पे एक फार्म बनवाइए, उसके अंदर पहले से ही बकरियाँ छोड़ दीजिए। और जब बकरी बकरी आप छोड़ देंगे पहले से, आप आइए, आपका काम चालू हो जाएगा। लेकिन लोग आते हैं फिर जैसे कहते हैं 6 महीने में कुछ समझ में नहीं आया, 3 लाख रखे थे वो भी खर्च किए और थोड़ा बहुत दोस्त यार से उधार लिया, कपिल से उधार मंगवाए और फिर वापस सऊदी चले गए। तो सऊदी वाले भाई लोग ये बात ध्यान रखें कि रिटायरमेंट जब तक मतलब 56 साल 60 साल नहीं हो पाते हैं उनकी सऊदी छूटती नहीं है। हमारी बात का चाहे उन्हें बुरा ही लगता हो, लेकिन इतनी जिम्मेदारियां हो जाती हैं कि उसके बाद में वो 30-40 हज़ार 50 हज़ार रुपया यहाँ कमाना उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है।
हमारे बहुत करीबी मित्र हैं, हर बार अभी दूसरा या तीसरा सफ़र हुआ है, तीसरा सफ़र गए हैं, बोल रहे हैं अब छोड़ देंगे, अब छोड़ देंगे फरीद भाई, लेकिन छोड़ने का एक सिस्टम यही है जब एक नया न्यू यहाँ पे तैयार हो जाएगा कि आप लोग यहाँ एक नई तैयार कर दें, आने के बाद में आप छः महीने टहलना है तो छः महीने वो भूल जाइए कि सऊदी के अंदर ही हैं, अपना व्यापार पे ध्यान दीजिए, क्योंकि मुश्किल से दो तीन लाख रुपया बचा के लाते हैं और वो सब आराम से उड़ा के फिर लास्ट में एक ही चारा बचता है कि भाई हमको फिर जाना ही पड़ेगा। तो अधिकतर हम तो जानते हैं कि शायद जितने भी सऊदी में भाई हैं अपने, वो सबका मन कहता होगा कि हम घर के अंदर ही रहें, घर पे ही रहें, अपने बच्चों के साथ रहें, फैमिली के साथ रहें और कुछ काम करें, लेकिन काम नहीं सेट हो पा रहा है। तो ये रोज़गार भी अच्छा है, मुर्गी पालन का भी रोज़गार अच्छा है, मुर्गी पालन भी, लेकिन देखिए करने वालों के लिए घर पे ही काम है, ना करने वाले के लिए विदेश भी जाके लौट आते हैं कि नहीं काम लगा। तो भाई हमारा एक यही राय है कि आप लोग काम शुरू करें और थोड़ा धैर्य रखें, काम होगा। बस यही है कि जो लोग वहाँ पे हैं वहाँ रहकर ही घर पे काम चालू कर दें, करवा दें, किसी के हाथ से करवा दें, ज़्यादा खर्चा नहीं आएगा, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके काम चालू कराएं। इतना रुपया उड़ा देते हैं वहाँ पे रहकर, और यहाँ पे भाई काम करने के लिए आपको कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। वहाँ भी बहुत मेहनत पड़ता है, ये बात नहीं है। जब कफिल बोलेगा रात बारह बजे बोलता है तो आप लोगों को उठना पड़ता है, उठना पड़ता है, चाहे एक बजे बोले भाई चलो तो चलना पड़ता है कुछ भी। तो उसी तरीके से अपने फार्म पे रहिए कि रात में अगर बकरी एक बजे चिल्ला रही है तो उठ के जाइए, देखिए क्यों चिल्ला रही है। तो कोई चांस नहीं है कि इसमें घाटा है, हंड्रेड परसेंट मान लीजिए सौ में एक बकरी दो बकरी साल में वो हो गई तो इतना नुकसान हर काम में रहता है। कोई भी काम है, मान लीजिए कोई कपड़ा कर रहा कर रखा है कपड़े की दुकान, तो उसकी भी तो दुकान पे कपड़े पुरान होते हैं, हर चीज़ है। तो आप लोग अगर जो किसान भाई जुड़ना चाहते हैं बकरी बकरी पालन से, हमारे सऊदी वाले भाई बहुत से जुड़ना चाहते हैं, इच्छाएं हैं, बात करते हैं, शहर के अंदर के लोग भी करना चाहते हैं, लेकिन शहर के अंदर प्रॉब्लम ज़मीन की होती है। तो दोस्तों आप लोगों को शहर से बाहर निकलना पड़ेगा, आप लोगों को किराए पे ज़मीन मिल जाएगी, क्योंकि लोग चार पाँच हज़ार पे एक बीघे की ज़मीन दे देते हैं, एक साल तक के ले लीजिए, दो साल तक के ले लीजिए, तीन साल तक के ले लीजिए, जैसे इच्छा हो ले लीजिए, आप उसको यूज़ करिए। पैसा हो जाए फिर आप चार लाख रुपए बीघा, साढ़े तीन लाख रुपए बीघा, तीन लाख रुपए बीघा, जहाँ जैसी वैल्यू है उसके हिसाब से ज़मीनें मिलती हैं। तो आप लोग जानते हैं जहाँ जैसी वैल्यू है उसके हिसाब से ज़मीनें मिलती हैं, तो आप लोग ज़मीन ले सकते हैं। तो ये बात नहीं है कि काम नहीं शुरू कर सकते हैं। आप शहर के हैं तो थोड़ा बाहर निकलिए, दो चार किलोमीटर बाहर आइए, आपको ज़मीन मिल जाएगा। गाँव ग्राम में संपर्क करिए। ये ग्रामीण क्षेत्र वाला काम है, आप लोग देख लीजिए। ये हरा चारा अगर आप उसी के पीछे हैं तो सौ क्या दो सौ बकरी अगर आपके पास है, सौ क्या दो सौ बकरी है तो आप ला के भर दीजिए, आराम से चलेंगे, देखिए हरा चारा खाएंगी, कोई दिक्कत नहीं है। फ्री कास्ट में आप रख सकते हैं, बस यही बरसात के मौसम में थोड़ा दिक्कत होगा तो उसके लिए भूसा वगैरह रखिए। और एक बकरी अगर है उसके पीछे आप दिल जान से मेहनत कोई काम नहीं कर रहे हैं तो दिलो जान से मेहनत करिए तो आप सौ बकरी देख सकते हैं। एक अगर है, एक व्यक्ति सौ बकरी देख सकता है, मतलब सौ बकरी वो रख के आराम से तो <clears throat> सौ बकरी का मतलब बहुत हो गया, ये समझिए आप लोग। उस लाइन में जब उतरेंगे तब पूरी जानकारी हो जाएगी कैसे क्या है, थोड़ा समय देना पड़ेगा आप लोगों को।
तो जब आप सौ बकरी पाल लेंगे तो उसमें फिर धीरे धीरे आप सब जानकारी आप लोगों को हो जाएगी तो आप लोगों को घबराने की बात नहीं है।
तो।
लोग कोई भी काम रहता है धीरे धीरे सीखते हैं। तो अब हमारी मुलाकात होगी किसी अन्य वीडियो में, तब तक हमारे चैनल पे आप लोग बने रहिए और हमारी मुलाकात किसी अगली वीडियो में होगी। धन्यवाद, नमस्कार।